हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग, आपका स्वागत है CPI में, आज स्टार्ट करने जा रहे हैं एक important topic और important question और question related है, आपका एक बहतरीन organic chemistry का question है, question क्या है, question को लिखते हैं, देखें एक question दे रखा है उन्होंने, वो बोलता है कि एक compound है आपके पास और उस compound का नाम है C9H10O, यह compound है, organic compound, और इस compound की कुछ खासियत है बोलता है, खासियत क्या है, कि पहला तो यह देता है, यह compound, यह compound देता है, 2,4 DNP test देता है, क्या देता है, DNP test ठीक है, और दूसरा बोला कि यह जो compound है, यह tollen reagent को, tollen reagent को क्या करता है, reduce करता है थर्ड बोला गया, कि कैनी जारो reaction भी देता है, कैनी जारो reaction देता है, ठीक है, कैनी जारो reaction देता है, फोर्थ यह बोला गया, कि अगर मैं इसका oxidation करवाता हूं, तो यह कुछ, इस type का compound भी देगा, यह कुछ, इस type का compound देगा, और यहां पर COOH लगा होगा, और यह भी क्या लगा होगा, उता हो, COOH लगा होगा, यह question पूछा, और यह पूछा, कि भाई, यह जो है आपका, कौन सा compound होगा, ठीक है, तो इसको जान लेते हैं, सबसे बेले, जान यह लेते हैं, कि भाई, यह जो compound है, यह इसके माइने क्या है, और इसको solve कैसे करना है, सीधी सी बात है, देखो, अगर इस type का, अगर आपको कभी question पूछा गया है, तो आपको कुछ नहीं करना है, मतलब आपको घबराना नहीं है, सबसे पहली बात, मतलब आपको यह नहीं सोचना है कि पता नहीं कितना बड़ा question आ गया, किस टाइब का question आ गया, और all these things, you no need to worry about all these things, this is simple, simple इसलिए है क्योंकि आपके पास ना, कम से कम यह दो चीज़े, tolent reagent और canny jarro reaction दे रखी है, तो basically, चले एक बार के लिए, tolent reagent को आप नहीं भी जान दे, तो canny jarro reaction क canny jarro reaction, canny jarro क्या बोलता है, कि पहली condition canny jarro यह है, कि should not be, should not be alpha hydrogen, ठीक है, अगर alpha hydrogen नहीं होना चाहिए, ऐसा canny jarro कहता है, तो इसके लिए, कुछ ऐसा चीज़ होगा, मतलब पहली बात तो इसका मतलब aldehyde होगा, c double bond o h present होगा, और आगे की तरफ, कोई ना कोई, या तो आपका ऐसे phenyl ring लगी होगी, मतलब benzene ring लगी होगी, या फिर h c double bond o o h लगा होगा, या फिर आपके पास हो सकता है, कि ऐसा कोई ketone होगा, जो दोनों तरफ phenyl ring को लगाए होगा, या फिर आपका ये भी हो सकता है, कार्बन है, पर c h 3 होगा, यहाँ पर भी क्या होगा, बताओ, c h 3 होगा, और c double bond o h होगा, इतनी चीज़े हो सकती है, इसके अलावा लगभग possibility नहीं है, उसका reason ये है, कि आपके पास जो question है, question में आपको ये जो दिया गया है, ये दे रखा है, compound आपको दे रखा है, वाई, c 4, c 9, h 10 ले रखा है, तो c 9, h 10 आपके लगभग ऐसे ही किसों में इसमें भी नहीं आएगा, है ना, और इस वाले में भी नहीं आएगा, तो neglect यहाँ पर यह भी हो गए, ठीक है, फिर simple से कैसे समझते हैं, उसको ध्यानना है, सुनना, basically अगर आप ये कहें कि ये reduce, मतलब होके, सुनना, ऑक्सिडाइज होके, अगर आपका कुछ ऐसा compound बना रहा है, कौन सा वाला बताओ, ये है, ये compound है, यहाँ पे भी COOH लगा हुआ है, और इधर भी क्या लगा बताओ, COOH लगा हुआ है, तो ऐसे केस में चीज है क्या आउंगे, उसको समझें, देखो, एक तो है, C1O H group रहा हो, मैं क्यों बोल रहा हूँ ऐसा, क्यों इसलिए, क्योंकि देखिए, एक तो अगर यहाँ पे LD headache group होगा, तो कैनी जारो reaction होगी, दूसरा, जो हमें ये product मिल रहा है न, ये COOH, दो मतलब di carboxlic acid, 12 di carboxlic acid, जो मिल रहा है हमको, benzene के उपर, ये कहीं न कहीं इसको भी बता रहा है कि बेंजीन रिंग तो present होगी, अब आगे चलते हैं, tolent reagent को कौन reduce करता है, LD headache, इसका मतलब perfect होगया है, मतलब यहाँ पर पता चल गया है, फिर चलते हैं, canny jar होग पता चल गया है, हमें tolent चल गया है, तो DNP derivative का भी चलते हैं, DNP जो test होता है, DNP जो test होता है, वो presence of presence of presence of presence of co group को बताता है, यह कहीं कहीं कहीं, carbonyl group present होगा, ऐसा बताता है, तो इसका मतलब यह हुआ, कि देखिए, अगर आप इसी compound को देखते हैं, तो आप इस compound में पाएंगे, कि one carbon और six carbon यह, कितने हो गए, बताओ आपके पास, seven carbon हो गए, और hydrogen कितने हो गए, यह two hydrogen, three hydrogen, four hydrogen, five hydrogen, और यह कितना हो गए, बताओ, six hydrogen, ठीक है, अब hydrogen six हो गए, तो ten hydrogen करने हैं, तो हम एक काम कर सकते हैं, क्या करेंगे, बताओ, हमें एक चीज पता है, कि carboxylic acid की जो reaction होती है, एक कुछ ऐसी reaction भी है, आपको साइद पता हो, कि benzene के उपर, सुनें जी, बहुत ध् बेंजीन के उपर, CH3 का यूज करते हैं, कैसे, मैं एक चीज आपको बताने जा रहा हूँ, जो, बहुत important है, मैं यह बताना जा रहा हूँ, मान लिजिए, आपकी यह बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग में, अगर CH2, CH3 लगा हुआ है, ऐसे, और इसकी आप reaction करते हैं, कि KMNO4 के साथ, और KOH के साथ, और दूसरा, अगर आप इसमें acidic medium लेते हैं, H positive का, तो यह benzoic acid बनाता है, क्या बनाता है, बताओ, benzoic acid बनाता है, C11OH बनाता है, अच्छा, इससे एक बात पता जल गई, कि जो यह, जो LD हाइड होता है, C11OH होता है, इधर पे आप कुछ भी किसमें change हो जाता है, बताओ, C11OH में, हैना, ऐसे change हो जाता है, तो इसका मतलब पक्का ऐसा कुछ रहा होगा, कि यह आपका, ऐसे होगा, हैना, यह, मतलब बेंजीन बन गया, उपर C11OH रहा होगा, और उसके बगल में रहा होगा, आपका CH2, CH3, क्यों, क्योंकि अगर मैं इस को oxidize करता हूँ, oxidize करता हूँ, तो यह क्या बना लेता है, यह group भी किसमें change हो जाता है, यह भी किसमें change हो जाता है, यह भी किसमें change हो जाता है, बताओ, carboxylik में change हो जाता है, तो ultimately जो आपका formation होगी, वो formation कुछ ऐसी होगी, कि यह तो C double bond OH बनिया है, और यह क्या होगा, ब इसको करने का एक और तरीका यह था कि सिंपल से पहले तो आपना बेंजिन रिंग बना लीजिए क्योंकि आपको यह पता चलिए कि बन भी बेंजिन रिंग रही है तो आपको पता चलिए तो बेंजिन रिंग बना लीजिए और उसके बाद बेंजिन रिंग में जो सी ओ एच हैं यह कहां से आए तो उसका पता करते ही आप यह सब कर सकते हैं ठीक है तो बहुत सिंपल और सॉट तरीका है सॉट में थड़ है ठीक है तो थेंक्यू सो मच